हेलो नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों आज की क्लास में हम टाइप्स ऑफ मेमोरी के बारे में जानेंगे, जिसमें कि हम देखेंगे प्राइमरी मेमोरी कौन सी होती है, सेकेंडरी मेमोरी कौन सी होती है और रैम और रोम के बारे में जानेंगे। इसके साथ साथ हम देखेंगे वोलाटाइल मेमोरी कौन सी होती है और नॉन वोलाटाइल मेमोरी कौन सी होती है। ये क्लास आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। इस क्लास को देखने के बाद आपका जो टाइप्स ऑफ मेमोरी का कंसेप्ट है वो सारा क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम थ्योरी देखेंगे, उसके बाद 2012 से 2023 तक जो भी प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं वो सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आप देखना थ्योरी को देखने के बाद आपके जो क्वेश्चन है ना वो कितनी आसानी से और कितनी जल्दी से सॉल्व हो जाएंगे। आपको पता ही होगा यूजीसी नेट एग्जाम में काफ़ी बार क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और हमारे ऑप्शंस भी रिपीट होते हैं। इसी तरीके से हम सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। ये सीरीज़ आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है, आप सारी वीडियोस को ज़रूर देखना। इसके लिए आप हमारा चैनल Nimi G Net Pro ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। चलिए अब हम करते हैं क्लास को स्टार्ट और देखते हैं टाइप्स ऑफ मेमोरी के बारे में। टाइप्स ऑफ मेमोरी के बारे में देखने से पहले हम रजिस्टर्स और कैश मेमोरी के बारे में थोड़ा सा बेसिक देखेंगे। इसके बारे में भी हमें पता होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे भी हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। रजिस्टर्स एंड कैश मेमोरी, ये देखते हैं registers are either dedicated और general purpose small areas of memory on the CPU. देखिए जो हमारा पीसी होता है उसके साथ में एक डिब्बा रखा होता है, है ना, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम सीपीयू कहते हैं। तो देखिए वो हम क्या कहते हैं, वो सारे डिब्बे को सीपीयू कहते हैं, बट दरअसल में वो सारा डिब्बा सीपीयू नहीं होता। उस डिब्बे के अंदर एक मदरबोर्ड होता है, ठीक है, हरे रंग का, तो उस पे ना एक चिप लगी हुई होती है, वो हमारी सीपीयू होती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कह देते हैं, हम सारे डब्बे को ही सीपीयू कह देते हैं, दरअसल वो चिप होती है जो हमारी, वो हमारी सीपीयू होती है, ठीक है। These are fastest areas of memory in your computer but they are also the smallest. ये क्या है, ये जो रजिस्टर मेमोरी होती है ये सबसे फास्ट मेमोरी होती है हमारे कंप्यूटर में, और ये सबसे छोटी मेमोरी होती है, सबसे छोटी भी है और सबसे फास्ट भी है, ठीक है। ये जो मेमोरी है ना, जहाँ पे देखिए, ये देखिए जहाँ पे ये छोटी छोटी चिप्स लगी हुई है ना, ये सारी मेमो, ये मेमोरी जहाँ पे होती है, कैश मेमोरी और रजिस्टर मेमोरी।
ये जो रजिस्टर मेमोरी है ये सबसे छोटी मेमोरी है और सबसे तेज़ मेमोरी है। ये एग्ज़ाम में बहुत क्वेश्चन आता है कि सबसे तेज़ मेमोरी कौन सी है या फिर सबसे छोटी जो मेमोरी है हमारी वो कौन सी है। Cache are again areas of memory on the CPU, जे भी सीपीयू पे लगी होती है। That are use to store the next instructions. जे क्या करती है, जे इंस्ट्रक्शन को स्टोर करती है and that need to be ज़रूरत पड़ने पर एग्जीक्यूटेड कर देती है, ज़रूरत पड़ने पर आगे प्रोसेसिंग के लिए भेज देती है। ठीक है, ये तो हमने रजिस्टर्स एंड कैश मेमोरी के बारे में थोड़ा सा ही बेसिक देखा है। I hope आपको इसके बारे में थोड़ा सा पता चल गया होगा। अब हम देखते हैं कंप्यूटर मेमोरी के बारे में। कंप्यूटर मेमोरी, देखिए जो हमारी कंप्यूटर की मेमोरी है इसमें primary memory and secondary memory है। जो प्राइमरी मेमोरी है इसको हम इंटरनल मेमोरी कहते हैं और जो सेकेंडरी मेमोरी है उसको हम एक्सटर्नल मेमोरी कहते हैं। जो जो प्राइमरी मेमोरी होती है ना, जो कंप्यूटर के अंदर ही होती है, और जो जो सेकेंडरी मेमोरी होती है जिसको हम एक्सटर्नल मेमोरी कहते हैं वो हम अपने पीसी के साथ अलग से अटैच करते हैं। और इसके साथ आप ये भी ध्यान रखना कि जो जो एक्सटर्नल मेमोरी होती है उसको हम नॉन वोलाटाइल मेमोरी भी कहते हैं। सबसे पहले हम प्राइमरी मेमोरी के बारे में पढ़ेंगे। प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, हमारी इंटरनल मेमोरी होती है, ठीक है, जिसमें कि आगे टू टाइप्स हैं इसकी, जिसमें cache memory and main memory है। इसमें volatile memory and non volatile memory आ रही है। जो हमारी वोलाटाइल मेमोरी होती है वो होती है हमारी रैम, और जो नॉन वोलाटाइल होती है वो होती है हमारी रोम। ठीक है, इसको हम एक ट्रिक से समझने की कोशिश करेंगे। देखिए जो हम क्या कहते हैं हमारे हिंदू धर्म में या हरियाणा में हम कहते हैं राम राम भाई साहब कैसे हो, राम राम क्या करते हैं हम, राम राम बोलते हैं, राम राम बोलते हैं, तो इसका मतलब वोलाटाइल मेमोरी है जी। ठीक है, राम राम वोलाटाइल मेमोरी है। जहाँ से हम याद कर सकते हैं जो हमारी रैम मेमोरी है वो क्या है, वोलाटाइल मेमोरी है। इससे आप इजीली याद रख सकते हो। हमारे एग्जाम में क्या होता है, हमने पढ़ा तो होता है कौन सी वोलाटाइल मेमोरी है कौन सी नॉन वोलाटाइल मेमोरी है, बट वहाँ पे जाके हमें कंफ्यूजन हो जाती है। तो अगर आप इस ट्रिक को समझ के याद करोगे ना तो आपको वहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होगी, आप अपना आसानी से ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। जी जो वोलाटाइल मेमोरी है इसमें रैम है, ठीक है, नॉन वोलाटाइल में रोम है। जो रैम है इसमें कौन कौन सी, इसमें डायनामिक रैम है और स्टैटिक रैम है। रोम में P ROM, E ROM, E P ROM, ठीक है। तो ये है हमारी प्राइमरी मेमोरी। देखिए इसमें दोबारा से कैश मेमोरी और मेन मेमोरी। मेन मेमोरी के अंदर होती है हमारी volatile and non volatile. Volatile होती है रैम मेमोरी और जो नॉन वोलाटाइल है वो है हमारी रोम, ठीक है। इसको आप वो राम राम वाली ट्रिक से आसानी से याद रख सकते हो।
अब हम देखते हैं सेकेंडरी मेमोरी के बारे में। सेकेंडरी जो मेमोरी है उसको हम एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं और इसको जो एक्सटर्नल होती है ना इसको हम क्या कहते हैं, नॉन वोलाटाइल मेमोरी भी कहते हैं। ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन बहुत आते हैं, कौन सी मेमोरी वोलाटाइल है, कौन सी नॉन वोलाटाइल है, ठीक है। अब हम सेकेंडरी मेमोरी की टाइप्स को देखेंगे, जिसमें सबसे पहले हमें दिया हुआ है मैग्नेटिक डिस्क, जिसमें कि फ्लॉपी डिस्क और हार्ड डिस्क है। जी आपको जहाँ पे पिक्चर्स भी आप देख सकते हो हार्ड डिस्क की और फ्लॉपी डिस्क की। उसके बाद है ऑप्टिकल डिस्क, जिसमें C D ROM, D V D, Blu ray, H V D आ रहे हैं। आगे है मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप में जो हमारे पहले हम बी सी आर यूज़ करते थे उसमें हम कैसेट्स वगैरह डालते थे ना, तो वो चीज़ें आती हैं। उसके बाद है फ्लैश मेमोरी। फ्लैश मेमोरी में मेमोरी कार्ड आ रहा है, पेन ड्राइव, यूएसबी और एसएसडी। जहाँ पे इससे रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन सी ऑप्टिकल डिस्क है, कौन सी मैग्नेटिक डिस्क है, तो ये हमें ऑप्शन दिए होते हैं तो हमें चूज़ करना होता है उसमें से। ये जो ऑप्टिकल डिस्क है ना, ये सबसे ज़्यादा इसमें से पूछी जाती है। इसको याद करने की भी एक ट्रिक है। देखिए जो ऑप्टिकल है वो ओ से है, है ना, स्टार्ट ओ से हो रहा है ना, तो ओ क्या है, ये राउंड शेप में है। तो इस तरीके से जो राउंड है ना, जैसे डीवीडी हो गई, सीडी हो गई और ब्लू रे हो गई, एचबीडी हो गई, ये सारे क्या है, राउंड है, ठीक है, और ये तवे की शेप में है। तो इस तरीके से हमें याद रख सकते हैं कि जो राउंड है वो वो ऑप्टिकल डिस्क है हमारी, ठीक है। तो इस ट्रिक से आप आसानी से पता लगा सकते हो कि आपकी कौन सी ऑप्टिकल डिस्क है और कौन सी मैग्नेटिक डिस्क है, क्योंकि ऑप्टिकल का तो आपको पता चल ही जाएगा, जो पीछे बचेंगी वो मैग्नेटिक डिस्क होगी, या फिर मैग्नेटिक टेप होगी, या फिर फ्लैश मेमोरी होगी, ठीक है। जहाँ पे आप देख भी सकते हो, हम आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं कि इनमें क्या-क्या डिफरेंस होता है। देखिए जो हमारी सीडी है, इसकी जो कैपेसिटी होती है वो सात सौ एम बी की होती है, डीवीडी है उसकी फोर पॉइंट सेवन जी बी की होती है, और जो जो हमारी ब्लू रे डिस्क है इसकी जो कैपेसिटी है वो ट्वेंटी फाइव जी बी की होती है। ये इनमें डिफरेंस होता है। अब हम स्पीड के हिसाब से देखेंगे और डिक्रीजिंग ऑर्डर में जाएंगे। सबसे जो तेज़ मेमोरी है वो है हमारी सीपीयू रजिस्टर, आपको पहले ही बताया था। उसके बाद आती है हमारी कैश मेमोरी, फिर आती है हमारी मेन मेमोरी और लास्ट में आती है सेकेंडरी स्टोरेज। साइज़ के अकॉर्डिंग देखते हैं, साइज़ में जो सबसे बड़ी है वो है सेकेंडरी स्टोरेज है, ठीक है। फिर आती है मेन मेमोरी, फिर आती है हमारी cache memory and then last में है सीपीयू रजिस्टर्स। आपको पहले ही सबसे बताया था कि जो हमारे सीपीयू रजिस्टर्स हैं सबसे छोटी मेमोरी है और सबसे फास्ट मेमोरी है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, आगे भी यही दिया हुआ है, स्पीड के हिसाब से ही दिया हुआ है। सबसे पहले सीपीयू रजिस्टर है जो कि सबसे फास्ट मेमोरी है, देन कैश मेमोरी है, main memory, magnetic disk, optical disk और लास्ट में हमारी मैग्नेटिक टेप। ठीक है, तो इस तरीके से आप याद कर लेना कौन सी फास्ट है, कौन सी स्लो है, कौन सी बड़ी है और कौन सी मेमोरी छोटी है। ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम डिफरेंस देखते हैं रैम एंड रोम के बीच में। रैम मेमोरी हमारी कौन सी है और रोम कौन सी है। इट इज़ ए वोलाटाइल, हमने देखा था ना, राम राम बोला जाता है। क्या बोला जाता है? राम राम बोला जाता है। तो इस तरीके से ये हमारी वोलाटाइल मेमोरी है और टेम्परेरी मेमोरी है। ठीक है, और जो हमारी जो रोम है नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। हम रोम रोम तो बोलते नहीं है ना, इसलिए ये हमारी नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। और ये परमानेंट मेमोरी है। उसके बाद देखिए it is read write memory, इसमें हम पढ़ भी सकते हैं और लिख भी सकते हैं। It is read only memory, इसमें क्या है, हम सिर्फ रीड कर सकते हैं। इसकी हमें फुल फॉर्म भी ध्यान में रखनी है। जो रैम की फुल फॉर्म है वो है रैंडम एक्सेस मेमोरी और जो रोम की है वो है read only memory. It is fixed in the memory card slot on the motherboard. ये क्या है, मदरबोर्ड में फिक्स होती है। It's attach with the motherboard, ये क्या है, अटैच की जाती है। ठीक है, it is working area computer, ये वर्किंग एरिया कंप्यूटर्स में यूज़ की जाती है। और जो हमारी रोम होती है ये कंप्यूटर के स्टार्टअप के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। आपको एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता है कि बी आई ओ एस जो स्टार्टअप है वो किस मेमोरी से होता है, तो वो होता है हमारी रोम से। ठीक है, तो इस तरीके से जब भी कंप्यूटर का कोई स्टार्टअप का आपको क्वेश्चन आएगा तो आपने वहाँ पे रोम ऑप्शन को ही चूज़ करना है। तो जो it is startup memory of the computer which stores the startup information, जो जिसने कि स्टार्टअप की इंफॉर्मेशन अपने अंदर स्टोर की हुई होती है। देखिए ये तो हमने टाइप्स ऑफ मेमोरी के बारे में थोड़ा सा बेसिक देखा है। ठीक है, अगर आप इसके रिलेटेड फुल थ्योरी नोट्स चाहते हो तो आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो, जिसके अंदर आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे, जिससे आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। क्योंकि सबसे पहले आपको अपना कंसेप्ट क्लियर करना ज़रूरी है। जब आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा ना दोस्तों, तब आप क्वेश्चंस भी बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो।
दोस्तों, N T A U G C NET exam 2024 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल सुपर बैच लॉन्च किया है, जिसमें पेपर फर्स्ट के रिलेटेड कंप्लीट स्टडी मटेरियल रहेगा। इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा? नंबर वन पे all ten unit study notes रहेंगे जो हिंदी इंग्लिश में रहेंगे। नंबर टू पे all ten units recorded lectures रहेंगे। नंबर थ्री पे 2012 से दिसंबर 2023 तक all previous year question paper रहेंगे, वो विद आंसर टिक रहेंगे।
नंबर फोर पे 2012 से 2023 तक यूनिट वाइज क्वेश्चन रहेंगे। नंबर फाइव पे 2012 से 2023 तक टॉपिक वाइज क्वेश्चन रहेंगे। और इसके साथ साथ आपको फाइव फ्री बोनस भी दिए जाएंगे और इसके भी अलावा आपको फाइव सुपर बोनस भी मिलेंगे। फुल इन्फॉर्मेशन आप जहाँ से रीड कर सकते हो और इसके लिए आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो। फुल डिटेल के लिए और किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। Thank you दोस्तों।
अब हम जल्दी जल्दी से अपने क्वेश्चंस को देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले वही क्वेश्चन आ रहा है स्पीड वाला, कौन सी मेमोरी फास्ट है कौन सी नहीं है। Which of the following correctly list computer memory types from highest to lowest speed. देखिए जो कंप्यूटर की मेमोरी है उसमें से उच्चतम से न्यूनतम गति स्पीड को सूचीबद्ध हमें करना है। इसमें सबसे पहले हम देखा था कि जो सीपीयू रजिस्टर्स हैं हमारे वो सबसे तेज़ हैं और सबसे छोटी मेमोरी है वो। इसमें जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर टू जहाँ होगा जहाँ थ्री होगा। हम ऑप्शन देखते हैं अभी, secondary storage, main memory, cache memory या फिर सीपीयू रजिस्टर्स। नेक्स्ट ऑप्शन है CPU registers, cache memory, secondary storage या फिर मेन मेमोरी। थर्ड ऑप्शन है सीपीयू रजिस्टर्स, नेक्स्ट है कैश मेमोरी, then है मेन मेमोरी एंड नेक्स्ट है सेकेंडरी स्टोरेज। देखिए ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट आंसर होगा, जिसमें सबसे पहले तो सीपीयू रजिस्टर है, ठीक है, उसके बाद कैश मेमोरी, फिर मेन मेमोरी एंड then है सेकेंडरी स्टोरेज। इसके अकॉर्डिंग जो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री है वो राइट हो जाएगा। CPU registers, cache memory, main memory and secondary storage. ये जो आपको सीक्वेंस है ना वो याद रखना है, ये आपके एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आते हैं। ये जनवरी 2017 को क्वेश्चन आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following correctly list computer memory types from lowest to highest speed. निम्नतम से उच्चतम स्पीड की दृष्टि से जो कंप्यूटर की मेमोरी है उसकी सही सूची कौन सी है। ऑप्शन देखते हैं। इन्होंने ऑप्शन नंबर वन दिया है हमें मेन मेमोरी, कैश मेमोरी और secondary storage. Next option cache memory, secondary storage या फिर main memory. Third option secondary storage, main memory और कैश मेमोरी। नेक्स्ट ऑप्शन है सेकेंडरी स्टोरेज, कैश मेमोरी और मेन मेमोरी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले हमारी सेकेंडरी स्टोरेज है। हमने देखा था ना स्पीड के अकॉर्डिंग जो सेकेंडरी स्टोरेज है हमारी वो सबसे कम है। उसके बाद क्या है, मेन मेमोरी आ रही है हमारी और फिर कैश मेमोरी और उसके बाद हमारे आते हैं सीपीयू रजिस्टर्स। ये उनतीस सितंबर 2020 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Select the option that contains only optical storage media. हमने क्या देखना है? ऑप्टिकल। हमने वो ट्रिक से समझा था ना, ओ वाली ट्रिक से, ठीक है, जो राउंड वाले होते हैं, आपको याद आ रहा होगा I think. देखिए सिर्फ ऑप्टिकल स्टोरेज मीडिया कौन कौन सा है, ऑप्शन देखते हैं। Option number one U S B memory stick, Blu-ray disc, C D ROM या फिर डी वी डी। देखिए इसमें भी स्टिक आ रहा है, जे भी नहीं होगा, जे भी स्टिक आ रहा है, जे भी नहीं होगा, और इसमें भी स्टिक आ रहा है। हमने देखा था ना वो तो सिर्फ राउंड होते हैं ऑप्टिकल में, ठीक है, ओ भी ऑप्टिकल में राउंड होता है और इसमें जो स्टोरेज मीडिया होते हैं वो भी राउंड ही होते हैं। तो देखिए ऑप्शन नंबर फोर है जिसमें D V D, C D R J भी राउंड है, ब्लू रे डिस्क जे भी राउंड है, C D are you J भी राउंड है। इस तरीके से जो इसका राइट नंबर ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर फोर। ये पाँच दिसंबर 2019 को क्वेश्चन आया था। आप देखिए थ्योरी को देखने के बाद जो हमारे क्वेश्चन है वो कितनी आसानी से सॉल्व हो रहे हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस विकल्प को चुनना है जिसमें सिर्फ फिर से ऑप्टिकल स्टोरेज शामिल है, ठीक है। ऑप्टिकल किसमें होती है? जिसमें कि सिर्फ राउंड होता है। पहले में भी ये देखिए मेमोरी स्टिक आ रहा है, फिर इसमें भी मेमोरी स्टिक आ रहा है, इसमें भी मेमोरी स्टिक आ रहा है। देन क्या है, जो हमारा ऑप्शन नंबर फोर है ये हमारा राइट हो जाएगा, जिसमें D V D, C D R, Blu-ray disc और C D are you आ रहा है। ये 24 जून 2019 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When a computer is booting B I O S is loaded to the memory by. हमने पीछे पढ़ा था ना इसके बारे में भी, बी आई ओ एस के बारे में, जब हमने रोम को देखा था, कंप्यूटर के स्टार्टअप के बारे में देखा था। तो देखिए ऑप्शन देखते हैं, रैम, रोम, सी डी रोम या फिर टी सी पी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी रोम। हमने देखा था ना कि जो स्टार्टअप होता है कंप्यूटर का, जहाँ बी आई ओ एस का स्टार्टअप है तो वो रोम से ही होता है। ये जून 2014 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Random access memory a form of computer storage is a dash memory. ये कौन सी मेमोरी है, कौन सी रैम, कौन सी मेमोरी है? ऑप्शन देखते हैं, नॉन वोलाटाइल, वोलाटाइल, परमानेंट या फिर सेकेंडरी। इसका जो राइट आंसर है वो है option number two volatile memory. हमने देखा था ना कि हम क्या बोलते हैं, राम राम बोलते हैं, राम राम बोलते हैं, it means Ram Ram volatile memory है, रैम रैम वोलाटाइल मेमोरी है, ठीक है। ये अगस्त 2016 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। With regard to computer memory which of the following statement is true. कौन सा कथन सही है? पी, क्यू और आर हमें तीन कथन दिए हैं इन्होंने।
देखिए read only memory, ROM is a volatile memory, हमने पीछे पढ़ा था ना, आपको याद होगा इसके बारे में। फिर है random access memory, RAM is volatile memory. Third है secondary memory is volatile memory. तो हमने देखा था ना कि जो रोम है वो रोम रोम हम बोलते हैं तो वो नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। पहला तो हमारा गलत हो गया। फिर है random access memory, RAM is volatile memory. Yes, हमने पढ़ा था कि रैम की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। फिर है secondary memory is a volatile memory, नहीं, जो सेकेंडरी मेमोरी होती है हमारी वो होती है नॉन वोलाटाइल। ठीक है, इस तरीके से जो हमारा ऑप्शन नंबर केवल जो क्यू है वो ही सही कथन हमें दिया हुआ है। जुलाई 2018 को जो क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following computer components is fastest in terms of speed of access. Computer के जो संगठक हैं उनमें से कौन सा पहुंच की गति की दृष्टि से सबसे फास्ट है? ऑप्शन देखते हैं, USB drive, solid state drive, RAM या फिर हार्ड डिस्क ड्राइव। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, जिसमें कि रैम आ रही है। हमने देखा था ना जो प्राइमरी मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी के अंदर ही हमारे रजिस्टर्स आ रहे हैं, है ना। तो उस तरीके से जो प्राइमरी मेमोरी है उसके अंदर ही हमारी रैम होती है। जहाँ पे इन्होंने हमें सीपीयू रजिस्टर नहीं दिया, ठीक है, उसकी जगह पे हमें रैम दे दिया। तो हमें ये देखना है कि जो सीपीयू रजिस्टर है वो किसके अंदर है, तो वो रैम के अंदर ही आते हैं। 20 जून 2019 को ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रैम पद का क्या अभिप्राय है, मीन्स इसका क्या मीन्स है। ऑप्शन देखते हैं, मेमोरी जिसे केवल पढ़ा जा सकता है, मेमोरी जिसे केवल लिखा ही जा सकता है, मेमोरी जिसको स्थायी संग्रह के लिए प्रयोग किया जाता है, या फिर मेमोरी जिसको पढ़ा भी और लिखा भी जा सकता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, जे मेमोरी है जिसको पढ़ा भी जा सकता है और लिखा भी जा सकता है, जे रैंडम एक्सेस मेमोरी है। ठीक है, जे 25 जून 2019 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not considered as a form of secondary storage. हमें इन्होंने पूछा है कि कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज की फॉर्म नहीं है। ऑप्शन देखते हैं, RAM, floppy disk, optical disk या फिर फ्लैश ड्राइव। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, रैम। हमने देखा था ना फ्लॉपी डिस्क भी सेकेंडरी स्टोरेज में था, ऑप्टिकल भी, फ्लैश ड्राइव भी, लेकिन जो रैम था हमारा वो हमारी प्राइमरी स्टोरेज में था, मतलब कि प्राइमरी मेमोरी में था। तो इस तरीके से इसका ऑप्शन ए राइट हो रहा है। 26 जून 2019 को ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the meant by the term of RAM. RAM का जो टर्म है उसका क्या मीनिंग है।
ऑप्शन देखते हैं, memory which can only be read, और next option memory which can be only be written to. Next है memory which is used for permanent storage. Next है memory which can be both read and written to. इस तरीके से इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, मेमोरी जिसको हम पढ़ भी सकते हैं लिख भी सकते हैं। ठीक है, तो देखिए हमने बेसिक को समझा है ना, तो उसके बाद हमारे क्वेश्चन कितनी जल्दी से सॉल्व हो रहे हैं। आपको भी लग रहा होगा ना कि जो क्वेश्चन आपके कितनी जल्दी से सॉल्व हो रहे हैं। जी 25 जून 2019 को क्वेश्चन आया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in computer related activities what is the full form of worm. Worm की फुल फॉर्म कौन सी होती है? ऑप्शन देखते हैं, write on random memory, write on real memory, write once read many, या फिर राइट वंस रीड मेमोरी। इसका जो राइट आंसर है वो है option number three, write once read many. दो दिसंबर 2019 को ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीडी रोम का पूरा नाम क्या है? फुल फॉर्म क्या है सीडी रोम की? सीडी रोम क्या थी हमारी? ऑप्टिकल डिस्क थी। ठीक है, ऑप्शन देखते हैं, count disk random only memory, compact disk run only memory, compact disk read only memory, count disk raw only memory. तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, जिसमें कि compact disk read only memory. तो हमें इसकी फुल फॉर्म भी देखना ज़रूरी है, इसकी फुल फॉर्म भी देखनी ज़रूरी है। अगर आप इसके रिलेटेड फुल थ्योरी नोट्स चाहते हो तो आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो, उसके अंदर आपको ये सारे नोट्स और लेक्चर्स सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जी 24 सितंबर 2020 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which type of memory holds the computer startup routine. जे क्या आ रहा है, फिर से वो स्टार्टअप रूटीन आ रहा है, तो हमने पीछे पढ़ा था ना स्टार्टअप रूटीन। ऑप्शन देखते हैं, रैम, वैन, रोम या फिर कैश। इस, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, रोम। हमने पीछे पढ़ा था ना कि रोम से स्टार्टअप हो रहे हैं वो सारी चीज़ें, तो हमने आपको बताया भी था कि जी चीज़ आप ध्यान में रखना, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये 25 सितंबर 2020 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर से हमें कथन दिए हुए हैं, कौन सा कथन सही है कौन सा गलत है ये हमें बताना है। कथन देखते हैं, examples of primary memory is RAM. Primary memory का उदाहरण रैम है। ठीक है, हमने क्या पढ़ा था, जो प्राइमरी मेमोरी है उसके अंदर रैम है, जो सेकेंडरी मेमोरी के अंदर रैम थी। ठीक है, सोचो इसके बारे में आप भी। Examples of secondary memory is pen drive. Secondary memory का उदाहरण पेन ड्राइव है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, जिसमें कि कथन वन और कथन सेकंड दोनों ही सही है। तो देखिए हमने पढ़ा था ना कि जो प्राइमरी मेमोरी है उसके अंदर हमारी रैम आती है और examples of secondary memory is pen drive. जो पेन ड्राइव है वो हमारी सेकेंडरी स्टोरेज में था, ठीक है। तो इस ये क्वेश्चन 30 सितंबर 2020 को आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A type of memory that holds the computer startup routine. फिर से वही आ रहा है, स्टार्टअप के लिए कौन सा है? ऑप्शन देखते हैं, कैश, रैम, डी रैम या फिर रोम। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 4। इसमें क्या है? रोम आ रहा है। 11 नवंबर 2020 को ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following statements are correct regarding random access memory? Random access memory के बारे में कौन सी जो हमारे कथन हैं, स्टेटमेंट्स हैं, वो राइट हैं? ऑप्शन देखते हैं। It is an internal chip where data is temporarily stored. Next है it stores the part of operating system currently in use. Next है it is use to store the B I O S. Next है it is non volatile memory. इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 3, जिसमें कि ए और बी दोनों ही राइट हैं, बाकी सी और डी दोनों गलत हैं। देखते हैं हम, it is an internal chip. देखिए जी हमें पता है ना जी इंटरनल होती है, where data is temporarily stored, जहाँ पे डाटा टेम्परेरी स्टोर होता है। It store the part of operating system currently in use, ये वर्तमान में उपयोग हो रहे ऑपरेटिंग सिस्टम के भाग को स्टोर करता है। ये दोनों ही सही हैं इसके बारे में। It is use to store the B I O S, नहीं, बी आई ओ एस में हमारी रोम यूज़ होती है, ठीक है। It is non volatile memory, नहीं, ये क्या है हमारी वोलाटाइल मेमोरी है, क्योंकि रैम क्या कहते हैं हम, राम राम बोलते हैं। ये क्वेश्चन हमारा 2023 में आया था। देखिए ये तो हमने थोड़े से क्वेश्चन ही देखे हैं। अगर आप इसके रिलेटेड फुल क्वेश्चन देखना चाहते हो तो आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो, उसके अंदर आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा। उसके अंदर आपको इसके related full theory notes, study lectures and previous year question और भी बहुत कुछ मिलेगा, जिससे आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों और बाय बाय।
दोस्तों, N T A U G C NET exam 2024 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल सुपर बैच लॉन्च किया है, जिसमें पेपर फर्स्ट के रिलेटेड कंप्लीट स्टडी मटेरियल रहेगा। इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा? नंबर वन पे all ten unit study notes रहेंगे जो हिंदी इंग्लिश में रहेंगे। नंबर टू पे all ten units recorded lectures रहेंगे। नंबर थ्री पे 2012 से दिसंबर 2023 तक all previous year question paper रहेंगे, वो विद आंसर टिक रहेंगे।
नंबर फोर पे 2012 से 2023 तक यूनिट वाइज क्वेश्चन रहेंगे। नंबर फाइव पे 2012 से 2023 तक टॉपिक वाइज क्वेश्चन रहेंगे। और इसके साथ साथ आपको फाइव फ्री बोनस भी दिए जाएंगे और इसके भी अलावा आपको फाइव सुपर बोनस भी मिलेंगे। फुल इन्फॉर्मेशन आप जहाँ से रीड कर सकते हो और इसके लिए आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो। फुल डिटेल के लिए और किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। Thank you दोस्तों।